मैं मुखिया जी को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहती हूँ।
हम्म
आज उन्होंने हमको सामान्य ज्ञान दिया, इसका हमको बहुत ज़रूरत था।
हम्म हाँ।
इससे मैं जी के याद करूँगी, उनको बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहती हूँ मैं।
अच्छा अच्छा अच्छा। और?
बस आ, कभी भी ज़रूरत पड़े बेटा मेरी तो मुझे याद कर लेना, मैं हाजिर हो जाऊंगा।
हम्म
जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी मुझसे बनेगा उतना मैं सहयोग करूंगा।
हम्म। अभी हमारे साथ saloni है और आज saloni को पटना में स्वागत करने के लिए, saloni को सम्मानित करने के लिए पटना जिला के विक्रम प्रखंड के नगहर पंचायत के मुखिया जी अजीत कुमार वर्मा आए और इनको सम्मानित किए, जनरल नॉलेज किताब दिए और एक शॉल और माला से सम्मानित किए। और इनसे बातचीत करेंगे कि और क्या-क्या saloni को आगे बढ़ने में मदद करेंगे, कैसे saloni को शिखर तक पहुंचाएंगे, क्योंकि अगर ऐसे ऐसे पंचायत के मुखिया अगर सहयोग करेंगे तो saloni और आगे जा सकती है। आज saloni को पटना में हम लोग गाना गवाने के लिए बुलाए थे, saloni पटना में आई और गाना भी शूटिंग की है। कैसा लग रहा है saloni?
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत बहुत अच्छा लग रहा है।
हाँ, बहुत अच्छा लग रहा है।
हाँ।
आ, सर भी साथ में है, अनिल सर जो saloni को यहाँ पर साथ में लेकर के आए हैं। आ, अजीत भैया, आप क्या कुछ करना चाहेंगे?
हम यही saloni के भविष्य उज्जवल का ऊपर वाले से कामना करेंगे कि खूब आगे बढ़े और मेरी जहाँ कहीं भी ज़रूरत पड़े केवल मुझे एक बार याद कर लिया करे, सब मनोकामना मेरे तरफ से पूरा होगा।
हम्म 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 हम्म। साथ में स, साथ में सचिन चंद्रा जी को भी स्वागत किया गया है, मैं बोलना भूल गया था। <laughs> कैसा लग रहा है आपको?
बहुत अच्छा लग रहा है आज और बहुत खुशी की बात है कि आज हम दोनों का गाना आज शूट होने वाला है और परसों परसों पाँच तारीख को रिलीज हो जाएगा सुबह।
हाँ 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 हाँ, आप बोलिए भैया। आप।
और सचिन चंद्रा जी से मेरी दूसरी मुलाकात है और मैं इनको छोटे भाई की तरह मानता हूं और चंद्रा जी को भी कहीं भी मेरी ज़रूरत पड़े तो मैं इनके लिए खड़ा रहूंगा।
हाँ हाँ हम्म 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 हम्म
और मैं चाहता हूं कि गांव के लोग जो हैं छोटे स्तर के, वो जितना उभरेंगे उतना देश और राज्य गांव उतना ही संपूर्ण होगा।
हम्म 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 हम्म
जब तक छोटे लोग आगे नहीं बढ़ेंगे तो संपूर्ण नहीं हो सकता है।
हम्म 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 हम्म।
जी।
अच्छा, आपके भी पंचायत में बहुत सारे ऐसे टैलेंट हैं जो दबा हुआ है, उसको कैसे उभारा जा सकता है, आगे बढ़ाया जा सकता है?
जी, उभारने का कोशिश कर रहा हूं और आगे मेरी कोशिश जारी रहेगी और ज़रूर होगा।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
अभी तो हम एक साल हुआ है बने हुए, अभी बहुत मोटिवेट भी किए हैं और धीरे धीरे जागरूक कर रहे हैं और जागरूक लोग हो रहा है।
हम्म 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 हम्म।
जी।
क्या आपके पंचायत में जैसे इनका स्कूल में पढ़ाई होता है, वैसा कोई स्कूल है जो पढ़ाई होता है?
देखिए, शिक्षा के मामले में तो अभी बहुत पीछे चल रहा था, लेकिन धीरे धीरे हम टीचर के ऊपर भी दबाव दे रहे हैं कि आप लोग पढ़ाइए।
हम्म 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 हम्म
पहले क्या होता था कि महीने में दस दिन एक हफ्ते आते थे और पूरे महीने का वेतन उठाते थे लोग, लेकिन अभी ऐसा नहीं है।
हम्म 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 हम्म
हम हर एक स्कूल में जाते हैं, एक हफ्ता हो दस दिन हो हर एक जगह घूम घूम के और टीचर के को बोलते हैं कि आप आइए टाइम से और पढ़ाइए बच्चे को।
हम्म हम्म हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म।
जी।
ऐसे भी आप अपने पंचायत के लिए जो कर रहे हैं कर ही रहे हैं। सर कुछ कहना चाह रहे थे क्या कुछ कहेंगे सर?
मैं मुखिया जी को बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूँ कि मुखिया ने हमारी बच्ची के लिए ये उपहार स्वरूप सामान ज्ञान दर्पण दिया है।
हम्म। हाँ हाँ।
इसके लिए मैं मुखिया जी को तहे दिल से धन्यवाद।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
बच्ची को इसकी बहुत ज़रूरत है और ये हमें बहुत अच्छा लगा क्योंकि पढ़ाई जो है वो प्राइमरी है, ये सेकेंडरी काम है इनका, कभी कभी आएंगी, लेकिन पढ़ाई मेन है और फोकस अभी बच्ची है, अभी इन्हें पढ़ना है, saloni को अभी पढ़ना है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
और इस बच्ची का एक भी गाना नहीं था रिकॉर्ड, अपना गाना नहीं था, लेकिन आज एक गाना एक रिकॉर्ड हुआ है।
हम्म हम्म। आज रिकॉर्ड। हम्म हम्म
यही हमको अभी, लेकिन पढ़ेगी ये, इसको पढ़ना है, कुछ बनना है।
हम्म हम्म। saloni क्या कुछ करना चाहती हो?
धन्यवाद।
मैं मुखिया जी को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहती हूँ।
हम्म
आज उन्होंने हमको सामान्य ज्ञान दिया, इसका हमको बहुत ज़रूरत था।
हम्म हम्म हाँ।
इससे मैं जी के याद करूँगी, उनको बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहती हूँ मैं।
अच्छा अच्छा अच्छा। और?
बस आ, कभी भी ज़रूरत पड़े बेटा मेरी तो मुझे याद कर लेना, मैं हाजिर हो जाऊंगा।
हम्म हम्म।
जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी मुझसे बनेगा उतना मैं सहयोग करूंगा।
हम्म। लगातार आप वीडियो भी देख रहे हैं, अभी आपको मालूम भी होगा कि क्या क्या चीज़ें की ज़रूरत है।
जी जी।
ज़्यादातर देखा जाए तो ये तो गरीब परिवार से बिलोंग करती है, आर्थिक की बहुत कमी है इनके पास, आर्थिक मदद भी ज़्यादा होना चाहिए।
हम्म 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 हम्म। जी जी। हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल होगी।
हम्म
हाँ, जितना मुझसे बनेगा उतना हम करेंगे।
हम्म हम्म।
और बेटा मैं ये कहना चाहता हूँ कि कभी घबराना मत।
हम्म।
जिस स्थिति से तुम अभी गुजर रही हो उस स्थिति से मैं गुजर चुका हूँ।
हम्म। हम्म हम्म
मेरी चितरंजन भाई ने मेरा वीडियो भी एक बनाया था।
हम्म।
मैं जब अपना लाइफ स्ट्रगल जब कर रहा था तो उस समय मेरे एक ऐसा समय था जो हम बाहर गए थे तो मेरे पास दो रुपये है जेब में बचा था। वहाँ से हमने स्ट्रगल करके और आज तीन तीन फैक्ट्री है और सैकड़ों लोगों को रोजगार भी दे रखा हूँ और अपने पंचायत में लोगों को सेवा कर रहा हूँ, जागरूक कर रहा हूँ।
आज करोड़ों सेवा। हम्म हम्म।
इसलिए घबराना मत, समझ लो कि आज से तुम्हारा भविष्य उज्जवल है और विकास करोगे।
हम्म। हम्म।
कभी विचलित मत होना, पढ़ाई हो या संगीत की रास्ता हो, कभी भी किसी लाइन में जाओ आप तो ईमानदारी से काम करो, फल मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम चाहते हैं कि इसकी पढ़ाई लिखाई के लिए आप और कुछ करें।
जी बिल्कुल। अभी हम इक्कीस सौ रुपये को इक्कीस सौ रुपये से मैं मदद कर रहा हूँ saloni को।
हम्म चलिए, क्या बात है। सर सचिन जी आप कुछ बोलिए।
हम यही बोलना चाहते हैं कि आप लोग गाना ज़रूर देखिएगा और सुनिएगा।
हम्म।
बहुत अच्छा ये गाई है और मैंने गाया है, दोनों का नशा मुक्त वाला गाना है और दहेज वाला गाना है।
हम्म।
परसों सुबह छः बजे रिलीज हो जाएगा और बहुत ही अच्छा गाना है।
कुछ कहना चाहती हो? हम्म।
और आपको और मैं अपने प्रधानाध्यापक को और जितने भी मेरे सर हैं उनको उन
हम्म।
मीडिया, पूरे
फिर पू, पूरे मीडिया बंधु को मैं उनके चरण छूकर स्पष्ट करती हूँ और मैं बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहती हूँ उनके कारण ही मैं आज यहाँ पर आई हूँ।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म,
इसलिए मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहती हूँ।
हम्म।
अच्छा अच्छा ठीक है।
चलिए, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा।
अच्छा वो बोल रहे हैं
अगर आप लोग को अच्छा लगा होगा तो आप लोग इसको शेयर कीजिए। हाँ हाँ चैनल तो ये बोल, अभी तो इनको पूछ बोला।
वो चैनल अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है <laughs> बता देता हूँ।
हाँ
देखिए सचिन चंद्रा ऑफिशियल चैनल पे गाना आएगा परसों सुबह हमारा और saloni का।
हाँ हाँ हाँ
इसका पहला गाना है जो हम दोनों ने डुएट किया है और बहुत अच्छा ये गाई है और मेरा भी गाना है।
हाँ हाँ हाँ
तो हम दोनों का गाना सुनिए परसों छः बजे Sachin Chandra official YouTube channel पे।
हाँ हाँ। चलिए बहुत बढ़िया। और मैं यही कहना चाहता हूँ हाँ? चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और मैं चाहता हूँ कि ऐसे ही चलिए आ, मैं चाहता हूँ कि अगर आपको अच्छा लगा तो और आ, आगे वीडियो को शेयर कीजिए ताकि समो- saloni को और भी लोग मदद करें। saloni की ज़रूरत है शिखर तक पहुंचाने में, ये पैसा से तुम पढ़ाई करना, पढ़ाई में खर्च करना, ठीक है ना?
हाँ।
क्या करोगे?
अपनी पढ़ाई की जो मतलब ज़रूरतें होगी मैं उससे इस पैसे से पूरा करूँगी।
हम्म, हम्म, सर
हाँ।
ज़रूर, अभी बच्ची को पढ़ना है, सीखने के लिए तो पूरा बाकी पढ़ना है अभी।
<laughs> पढ़ना है। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। आप देख रहे थे CKTV India news, chitranjan kushwaha के साथ, saloni के साथ, अनिल सर के साथ, सचिन चंद्रा जी के साथ और अजीत वर्मा मुखिया जी के साथ। नमस्कार, जय हिंद।